Hello friends, welcome back to the channel super ideas. Super ideas में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं एक धन प्राप्ति का शुभ योग, यानी कि शरद पूर्णिमा के बारे में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। शरद पूर्णिमा वो दिन जिस दिन की महालक्ष्मी जी का जन्म हुआ था। तो दीपावली दीपावली से पहले ये शरद पूर्णिमा आती है, जहाँ पर आप माँ लक्ष्मी को पूजन करके उनको प्रसन्न कर सकते हैं और अपने सभी कर्ज से मुक्ति पा सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम बात करते हैं इसी टॉपिक पर। जो लोग नए हैं चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही कोई नई वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए वीडियो करते हैं शुरू। शरद पूर्णिमा थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को है, यानी कि इकतीस अक्टूबर को शरद पूर्णिमा है और अश्विन मास की पूर्णिमा को हम शरद पूर्णिमा के नाम से जानते हैं, जो कि 31 अक्टूबर यानी शुक्रवार को है। और ज्योतिष शास्त्र के अनुसार साल भर की पूर्णिमा में शरद पूर्णिमा सबसे खास मानी जाती है, क्योंकि इस दिन चंद्रमा 16 कलाओं से युक्त परिपूर्ण होता है। तो इसे हम अमृत काल भी कहते हैं, क्योंकि इस दिन चंद्रमा से निकलने वाली किरणें अमृत की तरह होती हैं। और यही वो दिन है जहां पर आपने अपने घर में बुजुर्ग को या अपने माता-पिता को ये कहते हुए सुना होगा और ये देखा भी होगा कि खीर बनाकर बाहर रखी जाती है आसमान के नीचे, ताकि उसमें अमृत की किरणें आए और अमृत उसमें वास करे और फिर सब वो घर वालों को प्रसाद के रूप में बांटा जाता है। तो यह अमृत वर्षा की बेला है जो समस्त दुख और दरिद्रता का नष्ट करने की क्षमता रखती है और इस दिन महालक्ष्मी की पूजा की जाती है, रात्रि जागरण किया जाता है और धन समृद्धि के बारे में इस यहाँ जो है कामना की जाती है। इस दिन महालक्ष्मी का जन्म हुआ था। हिंदू धर्म में शरद पूर्णिमा का विशेष महत्व है। इसे आश्विन पूर्णिमा, कोजगारी पूर्णिमा और कौमुदी व्रत के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन चंद्रमा पृथ्वी के करीब आ जाता है, जिससे उसकी खूबसूरती और भी बढ़ जाती है। और साथ ही इस दिन महालक्ष्मी का जन्म भी हुआ था। समुद्र मंथन के दौरान देवी लक्ष्मी का प्राकट्य हुआ था, जिसे लक्ष्मी जयंती के नाम से भी हम सब जानते हैं। पृथ्वी भ्रमण के लिए इस दिन निकलती है महालक्ष्मी। भारत के कई शहरों में शरद पूर्णिमा के दिन लक्ष्मी नारायण की पूजा की जाती है और मान्यता यह भी है कि इस दिन माता लक्ष्मी भगवान विष्णु के साथ गरुड़ पर बैठकर पृथ्वी पर भ्रमण करने आती है, जिससे पूरी प्रकृति उनका स्वागत करती है। यह रात सुंदर और रमणीय बन जाती है और शास्त्रों में बताया गया है कि इस रात को देखने के लिए देवता भी स्वर्ग से पृथ्वी पर आते हैं।
इस पूर्णिमा को कोजगारी पूर्णिमा भी कहा जाता है। शरद पूर्णिमा की रात माता लक्ष्मी घर घर जाकर सबको वरदान देती है। जो सोता रहता है वहाँ से लक्ष्मी दरवाजे से ही वापस चली जाती है और इस दिन देवी लक्ष्मी की पूजा करने से सभी कर्जों से आपको मुक्ति मिलती है, इसीलिए इसको कर्ज मुक्ति पूर्णिमा भी कहा जाता है। इस रात को जागरण, माता लक्ष्मी का जागरण करना चाहिए। इससे देवी लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और आशीर्वाद देती है, इसलिए इसे कोजगारी पूर्णिमा यानी कि जगने वाली रात भी कहा जाता है, क्योंकि सभी लोग पूरी रात जगकर भजन करते हैं। खीर में मिलता है अमृत का अंश। उत्तर भारत में शरद पूर्णिमा की रात को चाँद की चांदनी में खीर बनाकर रखना रात भर रख दी जाती है और सुबह प्रसाद के रूप में वितरण कर दी जाती है। खुले आसमान में खीर रख देने से चंद्रमा अपना अंश ग्रहण कर लेता है और इसमें अमृत का अंश आ जाता है। इसे कहते हैं कि इससे निरोग काया की प्राप्ति होती है, इससे पित्त और कफ के नाश करने की औषधीय क्षमता बढ़ती है और साथ ही खीर का संबंध पितरों और सोम यानी कि चंद्रमा से माना गया है और माता लक्ष्मी को भी खीर बहुत प्रिय है। इस दिन आप जो उपाय कर सकते हैं ताकि आपके सारे कष्टों से, संकटों से आपको मुक्ति मिले, उसके लिए आप शरद पूर्णिमा की रात को श्री सूक्त का पाठ, कनक धारा स्त्रोत का पाठ आपको करना चाहिए या फिर विष्णु सहस्त्र नाम का जप करना चाहिए। साथ ही आपको माता लक्ष्मी को श्वेत कमल से, चांदी, चमेली का इत्र और शहद से पूजा उपासना करनी चाहिए। पूजन के बाद आपको पतले कागज पर श्री और हीम बीज लिखकर आटे में मिलाकर मछलियों को खिला देना चाहिए। ऐसा करने से आपको आर्थिक लाभ के मार्ग प्रशस्त होते हैं और सभी संकटों से भी आपको मुक्ति मिलती है। तो जो लोग नए हैं चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको मिले हर कोई अपडेट। आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for watching. Video को लाइक और कमेंट सेक्शन में अपनी कोई भी वीडियो अगर आप चाहते हैं तो वो कमेंट सेक्शन में कमेंट करना ना भूलें। आज की वीडियो में इतने ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक thank you so much, bye, take care.